Hello friends, what's up. Medieval history के मुग़ल काल की हम लोग चर्चा कर रहे थे, जिसमें आज हम लोग मुग़ल काल में ही जहाँगीर के बारे में देखेंगे। इससे पहले के जो वीडियो में हम लोगों ने मुग़ल काल में बाबर, हुमायूँ और अकबर की चर्चा कर चुकी है, उसको देखने के लिए आप लोग नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में जाकर के लिंक क्लिक करके उसे देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं मुग़ल काल में जहाँगीर का शासनकाल। ये 1605 ईस्वी से 1627 ईस्वी तक इसका समय है, जो कि इसके बचपन का नाम अगर देखें तो सलीम है। इसका जन्म हो रहा है 30 अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में। इसके पाँच पुत्र थे, खुसरो, परवेज, खुर्रम, खुर्रम को ही शाहजहां के नाम से जाना जाता है, शहरयार और जहांदार, ये इसके पांचों पुत्र हैं। ठीक है, इसके पिता का नाम था अकबर, माँ थी जोधाबाई, गुरु थे इसके अब्दुल रहीम खान खाना। ये पूछा जा चुका है अब्दुल रहीम खान खाना किसके गुरु थे, तो वो जहाँगीर के गुरु थे। तो ये थी एक सामान्य जानकारी इसके बारे में। अब आइए इसके बारे में चर्चा करें कुछ विशेष, जिसमें इसका एक पहला जो विवाह होगा है वो है मानबाई के साथ में, दूसरा विवाह होगा जगत गोसाई के साथ में। तो पहले विवाह में ये मानबाई जो थी वो भगवान दास की पुत्री थी, मान सिंह की बहन थी। ये आगे चल करके जहर पी करके हत्या कर लेती हैं। इनसे जो पुत्र हुआ था वो था, उसका नाम था खुसरो। ठीक है, अब हम देखें तो जगत गोसाई जो उसका दूसरा विवाह था वो थी उदय सिंह की पुत्री। इनको जो उपाधि दिया था इसने मल्लिका ए जहां की उपाधि दिया था, और मानबाई को उपाधि दिया था शाह बेगम की। इससे जो जगत गोसाई से जो पुत्र था इनका वो था खुर्रम, उसका नाम था, और इसी यही आगे चल करके शाहजहां के नाम से जाना जाता है, या उसकी उपाधि थी खुर्रम की शाहजहां। ठीक है, अब हम आगे देखें इसमें 24 अक्टूबर दो सोलह सौ पाँच ईस्वी को नूरुद्दीन मोहम्मद जहाँगीर बादशाही गाजी की उपाधि धारण करके गद्दी पर बैठता है, 24 अक्टूबर सोलह सौ पाँच ईस्वी में। इसने न्याय की जंजीर लगवाया हुआ था, जो कि आगरा के किले के शाह बुर्ज एवं यमुना तट पर स्थित था। ठीक है, खंभों में लगवाया था, जिसमें 60 घंटियां लगी हुई थी। जब किसी को कोई तकलीफ होती थी, किसी को कोई समस्या होती थी, प्रशासनिक कुछ जो है समस्याएं होती थी, तो जाकर के वहाँ पे घंटी बजाते थे, तो उससे जो है तुरंत वहाँ पे दरबार लगता था और तुरंत जो है उसके न्याय की कर दिया जाता था। इस तरीके से इसीलिए इसने न्याय की जंजीर लगवाया था, इसीलिए उसको न्याय की जंजीर के नाम से भी जाना जाता है। पिता के खिलाफ विद्रोह करने की प्रथा अगर देखें तो वह इसी के समय स्टार्ट होती है, जहाँगीर के काल से ही। जहाँगीर के काल का अगर विद्रोह देखें तो तीन, दो तो इसके पुत्र थे, एक इसका सेनापति था। पहला था खुसरो शाहजहां, जो कि खुर्रम खां के नाम से जाना जाता है। ठीक है, महावत खां तीसरा सेनापति इसका था। ये सबसे ज्यादा अगर नशा करने वाला मुगल था तो वो था जहाँगीर। ठीक है, अब इसके भाई की अगर चर्चा करें तो इसके भाई था अस, आसफ खां और इसकी माँ थी असमत बेगम।
भाई आसफ खां और माता असमत बेगम और इसी के साथ खुर्रम को मिला करके इस ग्रुप को जुनता गुट कहते थे, जिसकी प्रधान कौन थी? नूर जहां। और नूर जहां के बारे में अगर चर्चा करें तो इनके पिता थे ईरानी निवासी मिर्जा गयास। ये फारस के थे, एतमादुद्दौला की इनकी उपाधि थी, ठीक है। इनका वास्तविक जो नाम था आ, <clears throat> वो था मेहरुन्निसा। किसका? नूर जहां का वो जो वास्तविक नाम है मेहरुन्निसा है। इनका विवाह हुआ है पंद्रह सौ चौरानवे में अली कुली बेग से, शेर अफगान की उपाधि जहांगीर ने धारण की थी। मृत्यु, अली कुली बेग की मृत्यु हो गई है सोलह सौ सात ईस्वी में, ठीक है। जहांगीर ने नौरोज त्यौहार को पहली बार इस समय देखा था। सोलह सौ ग्यारह ईस्वी में उससे विवाह कर लेता है, ठीक है। नूर महल और नूर जहां की उपाधि इसने दी थी। नूर महल तो बनवाया था और नूर जहां की उपाधि इसने दी थी। नूर जहां के सम्मान में चांदी के सिक्के भी जारी किए थे और झरोखा दर्शन इसी समय बनवाता है। वो खुसरो का अगर विद्रोह अगर इसमें चर्चा करें तो खुसरो को अर्जुन देव का समर्थन प्राप्त होता है, जिसके विद्रोह को देखते हुए अपने पुत्र यानी कि खुसरो को इसने अंधा करवा दिया और अर्जुन देव को इसने फांसी दे दी और उसके सारी संपत्ति को जब्त कर लेता है। जहांगीर का अब साम्राज्य विस्तार में अगर देखें तो जितना साम्राज्य अकबर के काल में था उतना ही साम्राज्य जहांगीर के काल में भी बना हुआ था। अकबर की अकबर की दो जगह एक जो है मेवाड़ को नहीं जीत पाया था। वहीं पे हम देखते हैं कि जहांगीर मेवाड़ का एक अभियान करता है और एक दक्षिण में अहमदनगर का अभियान करता है, लेकिन दोनों जगह संधि हो जाती है। तो अगर उसमें देखें तो मेवाड़ का जो शासक था वहाँ का वो था अमर सिंह। इसके बाद जहांगीर ने 1615 ईस्वी में अपने पुत्र खुर्रम के नेतृत्व में मेवाड़ का अभियान भेजा और अमर सिंह ने मुगलों से संधि कर ली। इस संधि से युद्ध रुक तो गया, लेकिन मेवाड़ मुगलों के अधीन नहीं आया था, ठीक है। अब संधि की शर्तें कुछ थी, उस पर अगर हम देखें तो राणा, राणा जो अमर सिंह थे मुगलों की अधीनता स्वीकार कर लेते हैं। अमर सिंह अपने पुत्र कर्ण सिंह को इसके दरबार में, मुगलों के दरबार में भेजने के लिए तैयार हो जाते हैं और जहांगीर ने मेवाड़ का समस्त भूक्षेत्र, मेवाड़ का किला अमर सिंह को वापस कर दिया, लेकिन शर्त रखी कि जो आ, मतलब अभियान में जो क्षति हुई उस किले की मरम्मत वो नहीं करवाएगा, ठीक है। अब इसके दक्षिण अभियान की अगर चर्चा करें तो अहमदनगर है, उसमें अहमदनगर का वजीर हुआ करता था मलिक अंबर, उसके सेनापति थे मलिक राजू। 1617 ईस्वी में खुर्रम को जहांगीर ने अहमदनगर भेजा। खुर्रम उसी की उपाधि, इसी संधि के बाद से इसकी उपाधि खुर्रम को शाहजहां की उपाधि मिलती है। युद्ध के बाद दोनों में संधि हुई। यह संधि बीजापुर के शासक की मध्यस्थता में हुई थी। इस संधि से खुश होकर के जहांगीर ने खुर्रम को शाहजहां की उपाधि दी थी, ठीक है। बीजापुर के शासक को फरजंद की उपाधि दी थी। तो जहांगीर की अगर राजपूत नीति की चर्चा करें तो अकबर द्वारा जो शुरू की गई थी राजपूत नीति, जो कि हम पिछले वीडियो में चर्चा कर चुके हैं, उसको आप देख लीजिएगा। पिछले वीडियो में राजपूत अकबर की राजपूत नीति क्या थी।
सेम वही इसने जहाँगीर ने भी इस ऐसे जैसे उस समय थी वैसे ही इसमें भी जारी रखा था उसको। ये हिंदुओं के प्रति सजग था क्योंकि उसकी माँ जोधाबाई जो थी वो राजपूत थी। जहाँगीर की धार्मिक नीति की चर्चा करें तो वो सेम जो अकबर के समय की सुलहकुल की नीति जो अपनाया था वही जहाँगीर के शासनकाल में भी अपनाया था। इसमें पहला मुगल शासक जिसने रक्षाबंधन का त्यौहार भी मनाया था, ठीक है, दिवाली के समय जो जुआ होता होता है होता था, हाँ, वो उसको अनुमति दे रखी थी। मंदिरों को दान किया था इसने। उसके बाद गौ हत्या के प्रतिबंध को जारी रखा था। अकबर की तरह इसने लेकान को भी हिंदुओं का जज बनाया हुआ था, यानी कि हिंदुओं का अलग जज था और मुस्लिमों का अलग। तो हिंदुओं के लिए जज की जो व्यवस्था थी वो लिकान को दी गई थी। अब नई प्रथा की अगर चर्चा करें तो इसने एक नई प्रथा चालू की थी, उसमें पुरुषों को कान छिदवा करके मूल्यवान रत्न पहनने की इसने एक प्रथा स्टार्ट की हुई थी। इसी के समकालीन थे सूरदास जी। सूरदास ने सूरसागर की रचना जहाँगीर के शासनकाल में ही किए थे। कट्टर मुसलमान के रूप में भी ये जाना जाता है क्योंकि राजौरी कश्मीर, जो कश्मीर में एक जगह है राजौरी, के हिंदुओं को दंडित किया था क्योंकि वहाँ के हिंदू मुसलमान की लड़कियों से ज़बरदस्ती शादी कर रहे थे। तो एक कट्टर मुसलमान के तौर पे भी इसको जाना जाता है। अन्य जो उसके कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं उसमें हम देख लेते हैं। जहाँगीर पहला मुगल शासक था जिन्होंने मराठों के महत्व को समझा और उनको उमरा वर्ग, उमरा वर्ग माने कि अधिकारियों के वर्ग में शामिल किया था, ठीक है, किसको? <clears throat> मराठों के महत्व को। जहाँगीर जो सबसे ज़्यादा प्रभावित था किसी धर्म से तो वो था ईसाई धर्म। ईसाई धर्म से सबसे ज़्यादा प्रभावित भी था। इसकी मृत्यु की अगर चर्चा करें तो सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में इसकी मृत्यु हो जाती है रावी नदी पर शाहदरा, यानी कि लाहौर में है वो जगह, शाहदरा में जहाँगीर का मकबरा बनाया जाता है। तीन शासकों की कब्र भारत में नहीं बनी है। कौन कौन सी? बाबर, जहाँगीर, बहादुर शाह। बाबर की कहाँ पे है? काबुल में, और जहाँगीर की शाहदरा यानी कि लाहौर में, बहादुर शाह की रंगून यानी कि म्यांमार में। तो इन तीनों शासकों की कब्र भारत में नहीं बनाई गई है। अगर इसकी प्रेमिका की बात करें, जहाँगीर की प्रेमिका, तो वो थी अनारकली। अनारकली के बारे में अगर चर्चा करें तो अनारकली की मृत्यु जहाँगीर उसी की मृत्यु पर उसने <laughs> उसके मकबरे पर लिखवाया था कि यदि मैं अपनी प्रेयसी का चेहरा पुनः देख पाता तो कयामत के दिन तक अल्लाह को धन्यवाद देता। अब कुछ और चर्चा करें तो इसके जहाँगीर के शासन में दो अंग्रेज भारत आए थे, जिसमें हम लोग पहले भी, इससे पहले सबसे पहला जो वीडियो था भारत में यूरोपियों का आगमन, उसमें हम लोगों ने देख लिया था। यहाँ पे उसी को हम फिर से एक बार रिवीजन कर रहे हैं, जिसमें कैप्टन हॉकिंस पहला है, दूसरा है टॉमस रो। ये आता है 1608 ईस्वी में।
1608 ईस्वी में कैप्टन हॉकिंस आता है, वह सबसे पहले सूरत उतरा था और उसके बाद आगरा गया था, वहीं जहाँगीर से मिला था। भारत में व्यापार की अनुमति लेने आया हुआ था, लेकिन हॉकिंस ने सूरत में व्यापारी कंपनी की अनुमति मांगी थी। जहाँगीर ने इसको मना कर दिया था। फिर बाद में सोलह सौ तेरह ईस्वी में फिर आता है और भारत में यानी कि सूरत में कारखाने की अनुमति दे देता है जहाँगीर। सोलह सौ ग्यारह ईस्वी में मसूलीपट्टनम में हॉकिंस ने कारखाना स्थापित किया था। हॉकिंस ब्रिटेन के सम्राट जेम्स प्रथम का राजपूत बनकर के आया हुआ था। तो ऐसा पूछा जाता है कि हॉकिंस किसके, जेम्स प्रथम, जेम्स द्वितीय, जेम्स तृतीय के राजपूत बनकर आया था, राजदूत बनकर आया था। तो अगर देखें तो ये जेम्स प्रथम का राजदूत बनकर के आया हुआ था। यहाँ पे राजदूत है, ये राजपूत नहीं राजदूत है। जहाँगीर ने हाकिंस को फिरंगी खान की उपाधि दी थी। किसकी? फिरंगी खान की। हॉकिंस को 400 रैंक का अधिकारी बना दिया था। 400 रैंक मतलब ए रैंक मतलब उस समय मनसब कहा जाता था उसको, मनसब, 400 मनसब का अधिकारी बना दिया था। अब दूसरा जो अगर देखें हॉकिंस के बाद में तो टॉमस रो आता है 1615 ईस्वी में। ये सूरत में, अजमेर में यहीं जहाँगीर से मिला था। अब इसको हम यहीं पे समाप्त करते हैं। अगले जो भी शासक आएगा वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.